Good morning students, इस वीडियो में हम HTML फाइल में अपना पहला वेब पेज बनाना सिखेंगे सबसे पहले Notepad को ओपन करने की विधी HTML को हम Notepad, Notepad Plus में भी रन कर सकते हैं पर हम इसे Notepad पर ही बनाएंगे सबसे पहले Windows स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे या कीबोर से Windows लोगों की दबाएं फिर All Programs पर क्लिक करें थर्ड इसके बाद Accessory पर क्लिक करें नमबर फॉर फिर Notepad पर क्लिक करें और MS Notepad आपके सामने ओपन हो जाएगा HTML से First Base बनाने के लिए हमें कुछ Steps को Follow करना होगा Step 1 एक Text Editor ओपन कीजिए यानि की Notepad ओपन कीजिए अपना First HTML Web Page बनाने के लिए सबसे पहले तो एक Simple Text Editor को Open कीजिए इसके लिए आप Notepad का उप्योग कर सकते हैं Notepad शुरुआत करने के लिए सबसे अच्छा टूल है HTML से First Base बनाने का Second Step है HTML Code लिखिए Notepad को Open करने के बाद आपको इसमें कुछ HTML लिखनी है आप नीचे लिखे HTML प्रोग्राम को अपने Notepad में कोपी कर सकते हैं या फिर HTML प्रोग्राम को कीबोर्ड की मदद से लिख सकते हैं For example, मैंने सबसे पहले HTML लिखा After that मैंने Body Tag को शुरू करते हुए इसमें कुछ Heading लिखी है इसके अंदर मैंने Heading Tag और Paragraph जो की P से लिखा हुआ है शुरू किये है After that Body Finish and HTML Finish इसको Forwarding Slash से हमने Close किया है पहले हम इसे Start करेंगे जहां मैंने इसे Simple HTML से लिखा है और After that Forwarding Slash से मैंने इसे Close किया है Step 3 जब आप अपनी Coding को लिख लेंगे उसके बाद Step 3 को Follow करें HTML फाइल को Save कीजिए HTML फाइल को Save करने के लिए File पर जाएं इसके बाद Save पर जाएं यहां अपनी फाइल का नाम लिखे नीचे चित्र देखे जो आपको Next Slide में दिखाया जाएगा जैसे FirstWebPage.html यह HTML यह HTML जो है HTML की एक Extension फाइल होती है जिसे हम फाइल को Save करने के लिए यूज करते हैं .html लिखने के बाद वेब ब्राउजर को यह पता चलता है कि यह एक HTML फाइल है और इसके बाद Save बटन पर क्लिक कीजिए For example See this यह हमने इसको Save किया है FirstPaste .html See this After that हम किस पे क्लिक करेंगे Save बटन पे क्लिक करेंगे यह जो आपका Save बटन है Next Step 4 HTML फाइल को ब्राउजर में Open कीजिए यह लास्ट स्टेप है जो हमने HTML कोडिंग लिखी है Notepad पर वो हम ब्राउजर के उपर देखेंगे अब आपका FirstPaste First HTML डोकुमेंट बिल्कुल तियार हो चुका है अब HTML कोड से बने वेब पेस को देखना है इसके लिए हम अपनी Saved फाइल को Open करना है फाइल को खोलने के लिए इसके उपर माउस से डबल क्लिक कीजिए आपकी फाइल आपके Default ब्राउजर में Open हो जाएगी जो आपको कुछ इस प्रकार दिख रही होगी See this ये heading 1 दिया था और ये paragraph के अंदर दिया था तो ये मेरी output थी जो मेरी वैब पेस तियार करने में आई है